नमस्कार आरके चन्न में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज आपके सामने इक मैं फ्रॉक लेकर आई हूँ जो कि पहले मैंने आपको जैकेट बनानी सिखाई थी यह मेरी वीवर्स ने मुझे पिक्चर भेजी थी उसके रिक्वेस्ट पर बना रही हूँ अब आपके इसक नीचे वाला हिस्दे बना रही हूँ जैकर मैंने पहले बना ली थी अब नीचे वाला हिस्दे फ्रॉक बनाने जा रही हूं हि Mina जो मैंने 130 इस भंबे डाले है 130 आधा के पहले मैं चार समय सीधी श्राइन डाल ला फि lawn ऐसे करकर मैंने अपने बच्चे के साब सी अपपनी लोबाई को 130 इस भंब मैंने डाले हैं पहले मैं डिजान बनाना सिखा देती हूं कंज देख को चार फंदे मैंने सीधे, फिर जाली, फिर एक, दो, तीन, चार, फिर तीन फंदे हमने तीन का एक करना है, यह दो फंदे उतार लिए, पीछे याला फंदा स्लाई में डाल के, यहां से, फिर दो का एक कर दिया, इस फंदे को इसके उपर से ऐसे उतार दिया, फिर एक, दो, तीन, चार, फिर जाली, फिर धागा आगे करके फिर जाली, फिर एक, दो, तीन, चार, फिर तीन का एक करना, दो फंदे हमने उतार लिए, पीछे से ये फंदा हमने ऐसे स्लाई में कर लिया अब दो का इक कर देना जो फंदा हमने उतारा था उसको उसके उपर से ऐसे एक दो तीन और चार फिर जाली बक्की फंदे हमारे सीधे उल्टी स्लाई पूरी उल्टी जाएगी पिर देखो फिर सीधी से लाई आगी हमारी पेले हमारे चार फंदे सीधे मैंने पुने फिर धागा आगे कर के जाली फिर एक दो तीन और चार फिर तीन का एक करना है तीन फंदे दो फंदे उतार लिए पीछे से एक फंदा इस स्लाई में करके अब दो का एक कर देंगे जो फंदा हमारा सेंटर वाला है वो इसके उपर से उतार देंगे फिर एक, दो, तीन, और चार, फिर धागा आगे करके जाली, फिर धागा आगे करके दो जालियां डाल गी, एक, दो, तीन, और चार, फिर तीन का एक करना, एक फंदा उतारा, दूसरा उतारा, पीछे से, देखो, पीछे से आसे, कि इस लाई में कर लेना यह सेंटर वाला फंदा हमने ऐसे कर लिए यह सेंटर का फंदाना ऐसे करके फिर दो का एक करके जिए फंदा इसके उपर से आसे फिर एक दो तीन और चार फिर धागा आगे करके जा लिए उल्टी स्लाई सारी उल्टी जाएगी इस तरह आपने यह सारा बना लेना अब हमने क्या करना है यह हमारा पूरा कंप्लीट हो गया अब हमने फंदे कटाने हैं यह एक सो तीस फंदे थे अब हमने दो फंदों का एक करते जाना एक फंदा उतार लिया फिर दो का एक दो का एक ऐसे दो का एक पूरे आपने दो का एक सीधी सीधी से लाइना ही चड़ाने हैं दो फंदों का एक करते जाना इससे हमारे फंदे आदे हो जाएंगे और पीट्स डल जाएंगे ऐसे पूरे आपने दो का एक करते जाना बीट बीट में मैंने एक फंदा वैसे बुन लिए क्योंकि मैंने सत्तर फंदे उपर रखने हैं सत्तर फंदे के लिए मैंने कभी कभी बीच बीच में एक फंदा वैसे भी बुन लिया यह है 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 कि एजै ला एक पंदा बीच बीच में आप भूल लना अपने जितने फंदे आपने रखने आपने बच्चे के साफ से आप। वैसे दो दो का एक करते जाना कि या आपने ज्यादा पन दि रखने ability आक मैं बढा बनाना तो चाली फंदे रखने तो आपने बीच पीच ऐसे छोड़ लेना एक एक फंदा ज़ाए एक फंदा यहां बुन लोगी पैसे पाल बीच बीच में कोई कोई फंदा आप ऐसे बुनते जाओ आपके 70 फंदे मैंने किये आपने बड़ा बना ना हो तो 40 फंदे भी कर सकते हो मैं सोरी असी फंदे भी कर सकते हो चाली जोड असी फंदे यह मैंने सत्तर फंदे करने है इसलिए मैंने बीच बीच में से एक एक फंदा वैसे बुनके अपने पुरे फंदे कर लिए इस तरह मेरे सत्तर फंदे बुरे हो गए अब उल्टी स्लाइवी हमने सीधी ही डाल नहीं पूरी सीधी डाल लेंगे जी देखो यह हमारा इतना बन गया अब हमने इसमें डोरी डालने के लिए जाली बनानी है उसके लिए क्या करना धागा पीछे एक फंदा बुन लिया धागा आगे दो का एक फिर दो फंदे सीधे फिर धागा आगे फिर दो का एक फिर एक दो फिर धागा आगे दो का एक फिर एक दो फिर धागा आगे दो का एक फिर एक दो फिर धागा आगे दो का एक दो फंदे सीधे बुन लेने फिर धागा आगे दो का एक दो फंदे सीधे फिर धागा आगे दो का एक फिर दो फंदे सीधे ऐसे अपने पूरी सिलाई कम्प्लीट कर लेने लेख दो दो धागा आगे दो का एक एक दो फिर जागा आगे यह से हमने उल्टी स्लाई पूरी सीधी आएगी आप थोड़ा सा आगे सीधा भून के फिर आपको आगे उकटिंग करनी सिखाती है कि यह देखो मैंने जाली डालने के बाद इतना सीधा बुन लिया कुल मैंने से लाइया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चोरा पंदरा तीस लाइया मैंने कुल डाल लिया वीचे से शुरू करके अब हम कटिंग करेंगे काम होल की यह देखो एक दो और तीन बाकी सारी सीधी लास्ट में हम आके एक फंदा वैसे हम उतार लेंगे ऐसे उल्टी स्लाई जी फंदा उतारा हुआ वैसे खोड़ तारा एक दो और तीन बाकी स्लाई सारी है हमारी सीधी लास्ट में एक फंदा है ऐसे उतार लेना अब प्रेज़ लास्ट में आप अब सीधी से लाई आ गई करना ऐसे आपने कर लो एक फंदा बुल लिया इसे फंदा उतार लिया एक और दो अब पूरी स्लाई सीधी सीधी से लाई आ गई एक फंदा उतारा दोसरा भी उतारा एक पहले हमने तीन कहे थे अब दो फिर अब एक अब इधर भी एक कर लेंगे बाकी थोड़ा सीधा ही बुनके फिर आगे आपको गले की कटिंग करनी सिखाऊंगे आप थोड़ा आगे बुन लो एंड में आके इधर भी एक का अपने कटिंग करनी है आप थोड़ा बुन लो फिर आगे आपको गला का दिखात दिने अब हम गले की शेप डालने जा रहे हैं यह गला मैंने थोड़ा सा नाओ गला बनाया है ना पूरा गोल ना पूरा नाओ यह देखो कैसे बनाना पहले हम 24 फंदेदर रख लेंगे एक तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा टेरा चॉड़ा पंदरा शोला स्टारा थारा उननीश बीस इतिस बाइस देश जोवी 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 फंदे हमने दिर रख लिए एक दो तीन चार पांच दास फंदे हम बीच में कटा देंगे पहला झार मुआ ए दो ती ती जार पांच शे चार पांच शे ताट आर्ट नो और दस यह हमारे जो भी फंदे रहेगे जी हम सीधे ही बुल लेंगे कि यह मरी उल्पी स्लाई है उल्पी स्लाई में हमने ऐसे एक फंदा हमने छोड़के ऐसे कर लेना अब सीधी स्लाई आ गई सीधी स्लाई में फंदा हमने उतारा था वह भी उतार लाना और एक और उतार के एक और दो सीधी स्लाई पूरी कर लेने फिर उल्पी स्लाई भी सीधी करनी है फिर आगे आको यहां बताती हूं पूर्टी स्लाई में फंदा हमने ऐसे उतारना अब सीधी स्लाई आ गई एक फंदा पेले उतारा हो थे एक और उतारा एक फंदा बंद किया एक और किया ब्लुकुल पता नहीं चल रहा न कहां-कहां से कटिंग किया देख। ब्लुकुल एहन गोल गोल आएगा फिर पूरी स्लाई सीधी आ जाएगी उल्टी स्लाई भी सीधी उल्टी स्लाई में बस लस्ट में एक फंदा आपने बिना उतारे उतारना है प्रेले हमने दस फंदे कटाये थे फिर दो फिर दो अब हमने एक एक करके उपर हमने सोला फंदे रखने है लास्ट में फिर एक फंदा बुन लिया भागा आगे करके एक फंदा उतार लिया अब हमने एक एक फंदा कटाना पहले 2 दो किये थे फिर 1 उपर हमने इसोला फंदे रखने है ऑप हम कटा जाएंगे सोला फंदे तक आप पंदे कटाते जाओ यह देखो यह पूरी मैंने देखो कितनी सफाई ना आई कटिंग हमारी गले की यह मेरे पूरे सोला फंदे आगे अब हम दो चार्स लेंगे हम सीधी सीधी वैसे चड़ाएंगे कि यह कटिंग कोई नी करनी थोड़ा मुंदा हमारा चोटा लग रहा दो चार्स लेंगे आप डाल लेंगे सिम्पल ऐसे चार्स लेंगे आप वोल चड़ा के इसी तरह जैसे मैंने यह पताया ऐसे अपने इधर वाला भी कर लेना यह वाला भी थोड़ा सा मुंदा चोटा लग रहा है इसलिए मैंने चार्स लेंगे आप चड़ाएंगे तो इतना हो जाएगा यह देको ऐसे आप इधर लबाए कर लो फिर हम दोनों तीरे आप दिस में जोड़ देंगे जैसे यह करा वैसे यह इधर वाला बनाना आपने पर दो फंदे कटाने फिर दो फिर एक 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 फंदा छोड़के जाओके तो देखो बिल्कुल सफाई आएगी देखो कितनी सफाई आ रही है आपको मिजदीक से दिखाती हूं इसे आप इधर भी कर लो पिर आगे बताती हूं जे देखो मैंने पूरा बनाके एक सेड़ मैंने जोड़ ली है और दूसरी सेड़ हम जोडने जा रहे हैं अब सुई के साथ भी जोड सकते हो और सलाईयों के साथ भी दोनों तरफ से एक वंदा लेकर एक वनाई दर से एक दर से वहाँ भी जोड़े जादा लेकर वाँ कि पिर एक दो कर दो मेंने जोड़ा भी जाना कि यह देखो पुरा पन किया पूरा गोल भी नहीं और पूरा वह नाओ भी नहीं थोड़ा सा ना हुआ यह हम को रोशे के साथ इसकी बीडिंग कर देंगे और मैंने इसकी बाजू भी बनाई यह देखो जाय हम रिबन डालेंगे और मैंने एक पासा स्लाई कर दिया देखो दूसरी शेल भी ऐसे आप स्लाई कर नहीं चलो आपको मैं बाजू बनाना सिखा ती ते देखो मैंने बतीस बतीस बंदे डाल के मैंने नीचे शुरू किया था विर मैंने चोटी-चोटी-चोटी- सलाई कि आपके बच्चा चोटा है तोट्थीन पंज मैं पंजमी में सलाई में आप एक फंदा बढ़ाते हैं अ दोनो तरफ से उपर जाके मैंने 62 पंदे कर लिये और प्रंप थोड़ी सीचेव ड़नीं इतनी स्याद हैं नहीं 5 इन-22-21 एक य तीन-45 शे बर मैंने थाइस फंदे रखके मैंने बंद कर दिया यह देखको मैंने दूसरी बाजु भी बना लिया है आप हम कटिंग कान्य आपको सिखा देती हूं एक दो तीन और चार पहले मैंने चार किया फिर तीन करूंगी फिर दो करूंगी फिर दो दो के उतने करने जितने मैंने फंदे रखने हैं ठाई फंदे मैंने रखके बंद कर दे रहे हैं लास्ट में एक फंदा शोड़के ऐसी तार लेने आप चाहे तो बाजू लगा सकते हो आप चाहो हो तो नहीं भी लगा सकते हो आपकी मज्जी है एक दो तीन और चार ऐसे अपने करने पर चार कर लिए फिर तीन फिर दो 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 उपर मैं ठाई फंदे तक कटिंग की है उसके बाद मैंने बंद कर दिये ऐसे आप कर लो फिर आपको पूरा स्वेटर बना कर मैं आपको दिखाती हूं जिए पूरी बन के त्यार हो गई यूपर मैंने जैकेट जा मैंने थोड़ा फ्लावर बना कर लगा दिया जीबन भी डाल दिया द्यार मैंने थाम हो पुली कर दा आपको अ हुआ यू जैपर मिया मैंने लगा जो बे उरिक्श दिया ता धजड़ मैंने जड़ीi लाफा टाल के बच्चे की हैं आपने बनानी हो तो थोड़े फंदे आझ अज़े बॉड्डी का लंबाई होड़ी जादा बना लो अपने बच्चे के साब से है जे बाजु मैंने लगा दी है को जैकट तो आपने देखी ये साथ में जे जैक्ट अ और जे थोड़ ना गोल कला है ना थोड़ा सा नाव कला है यह रोशे के साथ आपने जैसी जैकड में किया था ना ये वाला क्रोश्य हमने सिखाया था ऐसी मैंने कले के उपर भी कर दिया थैंक यू लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना और अपने कमेंट्स जूर देना नमस्कार आरके चन्न में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज आपके सामने इक मैं फ्रॉक लेकर आई हूं जो कि पहले मैंने आपको जैकड बनाने सिखाई थी यह मेरे वीवर्स ने मुझे पिक्चर भेजी थी उसके रिक्वेस्ट पर बना रही हूं अब आपके इसके नीचे वाला हिस्सा बना रही हूं फ्रॉक बना रही हुं जैकड मैंने इसके बना लही थी अब पिन नीचे वाला हिस्सा फ्रॉक बनाने जा रही हूं और जो मैंने 130 फंदे डाले है एक्सो तीस फंदे डालके पहले मैंने चार स्लेया सीधी फिर डिजाइन डाला फिर चार स्लेया सीधी फिर डिजाइन ऐसे करके मैंने अपने बच्चे के साब से आप अपनी लोबाई रख लो 130 फंदे मैंने डाल ले हैं पहले आपको मैं डिजान बनाना सिखा देती हूं जे देखो चार फंदे मैंने सीधे फिर जाली फिर एक दो तीन चार फिर तीन फंदे हमने तीन का एक करना है ये दो फंदे उतार लिए पीछे वाला फंदा स्वाई में डाल के यहां से फिर दो का एक कर दिया इस फंदे को इसके उपर से ऐसे उतार दिया फिर एक दो तीन चार फिर जाली फिर धागा आगे करके फिर जाली फिर एक दो तीन चार फिर तीन का एक करना दो फंदे हमने हमने उतार लिये पीछे से ये फंदा हमने ऐसे स्लाई में कर लिया जो अब दो का एक कर देना जो फंदा हमने उतारा था उसको उसके उपर से ऐसे एक दो तीन और चार फिर जाली बक्की फंदे हमारे सीधे उल्टी स्लाई पूरी उल्टी जाएगी देखो फिर सीधी से लाई आगी हमारी पेले हमारे चार फंदे सीधे मैंने बुने फिर धागा आगे करके जाली फिर एक दो तीन और चार फिर तीन का एक करना तीन फंदे दो फंदे उतार लिए पीछे से एक फंदा इस लाई में करके अब दो का एक कर देंगे जो फंदा हमारा सेंटर वाला है वो इसके उपर से असे उतार देंगे फिर एक दो तीन और चार फिर धागा आगे करके जाली फिर धागा आगे करके दो जालियां डाल गी एक दो तीन और चार फिर तीन का एक करना एक फंदा उतारा दूसरा उतारा पीछे से देखो पीछे से आसे इस लाइ में कर लेना यह सेंटर वाला फंदा हमने ऐसे कर लिए यह सेंटर का फंदाना ऐसे करके फिर दो का एक करके जिए फंदा इसके उपर से आसे फिर एक दो तीन और चार फिर धागा आगे करके जाली उल्टी स्लाइस आरी उल्टी जाएगी इस तरह आपने यह सारा बना लेना अब हमने क्या करना है यह हमारा पूरा कंप्लीट हो गया अब हमने फंदे कटाने हैं क्योंकि एक सो तीस फंदे थे अब हमने दो फंदों का एक करते जाना एक फंदा उतार लिया फिर दो का एक दो का एक ऐसे दो का एक पूरे आपने दो का एक सीधी सीधी से लाइया ही चिडाने है दो फंदों का एक करते जाना इससे हमारे फंदे आदे हो जाएंगे और पीट्स डल जाएंगे ऐसे पूरे आपने दो का एक करते जाना बीट बीट मैंने एक पंदा वैसे बुन लेएंगे पाइमे लिए ड़ीक्ति ऑसे екलिया हुआ क्योंकि मैंने शत्तर फंदे उपर रखने है सिस्थर ह Blair के लिए मैंने इक बीच εκज में एक पंदा वैसे भी बुल लेओ आस यसे डिन एक फंदा बीच बीच में अपने बुंड लन आपने इस इतने वंदे आप आपने बीच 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 में कोई कोई फंदा आप ऐसे बुनते जाओ आपके 70 फंदे मैंने किये आपने बड़ा बनाना हो तो 40 फंदे भी कर सकते हो मैं सोरी 80 फंदे भी कर सकते हो 40 जोड 80 फंदे जै मैंने 70 फंदे करने है इसलिए मैंने बीच बीच में से एक एक फंदा वैसे बुनके अपने पुरे फंदे कर लिए इस तना मेरे 70 फंदे पुरे हो गए उल्टी स्लाइवी हमने सीधी ही डाल नहीं पूरी सीधी डाल लेंगे यह देखो यह हमारा इतना बन गया अब हमने इसमें डोरी डालने के लिए जाली बनानी है उसके लिए क्या करना धागा पीछे एक फंदा बुन लिया धागा आगे दो का एक फिर दो फंदे सीधे फिर धागा आगे फिर दो का एक फिर एक दो फिर धागा आगे दो का एक फिर एक दो फिर धागा आगे दो का एक फिर एक दो फिर धागा आगे दो का एक दो फंदे सीधे बुन लेने फिर धागा आगे दो का एक दो फंदे सीधे फिर धागा आगे दो का एक फिर दो फंदे सीधे ऐसे अपने पूरी सिलाई कम्प्लीट कर लेने एक दो धागा आगे दो का एक एक दो धागा आगे ऐसे आपने उल्टी स्लाई पूरी सीधी आएगी अब थोड़ा सा आगे सीधा बुनके फिर आपको आगे उकटिंग करने सिखाती है यह देखो मैंने जाली डालने के बाद इतना सीधा बुन लिया कुल मैंने स्लाईया एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नों दस क्यारा बारा तेरा चोरा पंदरा तीस लाईया मैंने कुल डाल लिया है वीचे से शुडू करके अब हम कटिंग करेंगे काम होल की यह देखो एक दो और तीन बाकी साई सीधी लास्ट में हम आके एक फंदा वैसे हम उतार लेंगे ऐसे उल्टी स्लाई यह फंदा उतारा हुआ वैसे खोड तारा एक दो दो और तीन बाकी स्लाई सारी हमारी सीधी एंड प्यार क्याओ को फिर दिखाती हूं देखो लास्ट में एक फंदा ऐसे उतार लेना सीधी स्लाई आ गई एक फंदा उतारा थब बवट लेंगे दूसरा भी उतार लेंगे फिर एक और दो पहले तीन क्टिंग कीटी थी अब दो यह देखो ऐसे चेन चेन सी आ जाएगी अदर भी हमने ऐसे कर लाएंदे दो की एक पहले थीन के यह थी तो यह जो करने फिर एक करना ऐसे आपने कर लो एक फंदा बुल लिया फिर था का ऐसे फंदा उतार लिया एक और दो अब पूरी स्लाइब सीदी सीदी स्लाई आगे एक फंदा उतारा दोसरा वितारा एक पहले हमने तीन कहे थे अब दो फिर अब एक आप इधर भी एक कर लेंगे बाकी थोड़ा सीदा बुनके फिर आगे आपको गले की कटिंग करनी आप थोड़ा आगे बुन लो एंड में आके इधर भी एक का अपने कटिंग करनी है आप थोड़ा बुन लो फिर आगे आपको गला का दिखाते लिए अब हम गले की शेप डालने जा रहे हैं यह गला मैंने थोड़ा सा नाओ गला बनाया है ना पूरा गोल ना पूरा नाओ यह देख को कैसे बनाना पहले हम चोभी फंदेदे रख लेंगे एक तीन चार पाँच छी साथ आठ नो दस गयारा बारा तेरा चोड़ा पंदरा सोला स्थारा थारा उन्नीस बीस इतिस बाइस देश जोवी जोवी फंदे हमने दे रख लिए एक दो तीन चार पांच दस फंदे हम बीच में कटा देंगे पर ला आर अलो यिदो पीन चार पांच घसी बंड्च तीन चार पर चार पांच घसी बीचार पांच। ची ताप आप नो और दस यह हमारे जोवी फंदे रहे गए जिम सीधे ही बुलेंगे यह मारी उल्पीस लाई है उल्पीस लाई में हमने ऐसे एक फंदा हमने छोड़के ऐसे कर लेना अब सीधी सलाई आ गई सीधी सलाई में जो फंदा हमने उतारा था वह भी उतार लेना वह एक और उतार के एक और दो सीधी सलाई पूरी कर लेने फिर उल्पीस लाई भी सीधी करनी है फिर आगे आकर यहां बताती हूं अब सीधी सलाई में एक फंदा हमारे ऐसे उतारना है अब सीधी सलाई आ गई एक फंदा फेले उतारा हो थे कोर उतारा एक फंदा बंद किया अब एक और किया ब्लकुल पता नहीं चल रहा न कहां कहां से क्टिंग किया देखो गोल गोल आएगा फिर सीधी फिर पूरी स्लाई सीधी आ जायेगी, उल्टी स्लाई भी सीधी, उल्टी स्लाई में बस लास्ट में एक फंदा आपने विना उतारे, उतारना है, प्रले हम ने 10 फंदे कटाये थे, फिर दो फिर दो, अब हमने एक एक करके, उपर हमने 16 फंदे रखने हैं, लास्ट में फिर एक फंदा बुन लिया भागा आगे करके एक फंदा उतार लिया उतारा फंदा भी उतार ले ना एक और उतारा इसके उपर से आज़े आप हमने एक एक फंदा उतारा ना प्रेले 2 दो किये थे फिर उपर हमने सुला फंदे रखने हैं सुला फंदे जितने तक नी आते तब हम क्टाते जाएंगे सुंला फंदे तक काप हम पंदे क्टाते जाओ कि यह देखो यह पूरी मैंने मितनीझ सफ़ाइम आई कुटिंग हमारी गल्ले की यह मेरे पूरे 16 फंदे आ गए अब हम दो चार्स लेंगे हम सीधी सीधी वैसे चड़ाएंगे कि जब कटिंग कोई नहीं करने थोड़ा मुंडा हमारा चोटा लग रहा है दो चार्स लेंगे डाल लेंगे सिंपल ऐसे चार्स लेंगे आप वोड चड़ा के इसी तरह जासे मैंने यह पताया ऐसे अपने इधर वाला भी कर लेना यह वाला भी थोड़ा समूंडाव चोटा लग रहा है इसलिए मैंने चार्स लेंगा चड़ाएंगे तो इतना हो जाएगा यह देखो ऐसे आफ इधर रवाई कर लो फिर हम दोनों तीरे आपसे में जोड़ देंगे जैसे यह करा वैसे यह इधर वाला बनाना आपने पर दो फंदे कटाने फिर दो फिर एक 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 फंदा छोड़के जाओ कर देखो बिल्कुल सफाई आएगी इसे आप इधर भी कर लो फिर आगे बताती है यह देखो मैंने पूरा बनाके एक सेड़ मैंने जोड़ लिए और दूसरी सेड़ हम जोडने जा रहे हैं यह देखो आप सुई के साथ भी जोड़ सकते हो और सलाईयों के साथ भी दोनों तरफ से कि क्वंडली कर एक नाइडर से एक एडर से झरा बनाके तक है यह दूस्या रहे हैं पोने खेखो झरा जोड़ से यह दुड़ा रहे ही जोड़ वागे नाइडर से तका मैंने आडर से की लिए और मैंने पूरा बने गया पूरा गोल भी नहीं और पूरा वह भी नाव भी नहीं थोड़ा सा नाव यह हम कुरोशे के साथ इसकी बीडिंग कर देंगे और मैंने इसकी बाजू भी बनाई है यह हम रीबन डार लेंगे और मैंने एक पासा स्लाई कर दिया यह देखो ठाइब कर दूसरी से अड़ भी ऐसे आप सलाई करने हैं चल आपको मैं बाजू बनाना सिखाती है जिदेखो मैंने 32 32 फंदे डाल के मैंने नीचे शुरू किया था फिर मैंने 44 चोति चोती चलाई आपके बच्चा छोटा है तो तो चोतिती स्लाई में पंज में पंज में पंज में स्लाई में आप एक फंदा बढ़ाते जाओ दोनों तरफ से उपर जाके मैंने 62 फंदे कर लिये और फिर थोड़ी सी शेव डार लिया इतनी ज्यादा नहीं 3 2 2 2 1 1 2 3 4 5 6 वर मैंने कटिंग किया इसकी उपर मैंने ज्यादा फंदे रखे हैं 23 फंदे रखके मैंने बंद कर दिया जबेखो मैंने दूसरी बाजु भी बना लिये आपको सिखा देती हूं एक दो तीन और चार पहले मैंने चार किया फिर तीन करूंगी फिर दो करूंगी फिर दो दो के उतने करने जितने मैंने फंदे रखने है ठाई फंदे मैंने रखके बंद कर देने है लास्ट में एक फंदश वोड़के ऐसी तार लेने आप चाहे तो बाजू लगा सकते हो आप चाहो तो नहीं भी लगा सकते हो आपकी मज्जी है एक दो तीन और चार ऐसी अपने करने पर चार कर लिए फिर तीन फिर दो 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 उपर मैं ठाही फंदर तक कटिंग की है उसके बाद मैंने बंद कर दिये ऐसे आप कर लो फिर आपको पूरा स्वाटर बनाकर मैं आपको दिखाती हूं जी देखो पूरी बन के त्यार हो गई जी उपर मैंने जैकेट जा मैंने थोड़ा फ्लावर बनाकर लगा दिया रीबन भी डाल दिया जी छ आपको दिया ठापकि आपको दिखाती हूं दाल कि बच्चे की है आपने बड़ी बनानी हो तो थोड़े फंदे अजिए बड़ी का लंबाई ज्वड़ी ज्यादा बना लो अपने बच्चे के साफसे बाजू मैंने लगा दी है जैकट तो आपने देखी हुई है साथ में जैकेट हुआ और जै थोड़ ना गोल कला है ना थोड़ा सा नाओ कला है यह देखो ग्रोशे के साथ आपने जैसे जैक्ड में किया था ना यह वाला क्रोश्य मैंने सिखाया था ऐसे मैंने गले के उपर भी कर दिया थैंक यू लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना और अपने कमेंट्स रूर देना प्रेक शेही है अवाल थाय है रखर यह Ó बाया